Hello, good afternoon to one and all. Today we start our next chapter limit state of serviceability. बात आती है कि लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी क्या है, क्यों इसका यूज़ करते हैं, कहाँ पर इसका यूज़ है, नहीं करेंगे तो क्या होगा। तो सबसे पहले बात आती है सर्विसेबिलिटी की। जब हम सर्विसेबिलिटी की बात करेंगे तो उस केस में सबसे पहले जब भी हम डिज़ाइन करते हैं, डिज़ाइन के केस में मुझे सबसे पहले ये चेक करना होता है कि जो हम स्ट्रक्चर बना रहे हैं क्या वो स्ट्रोंग है, क्या वो इतना स्ट्रोंग है कि जो हमारे उसके ऊपर लोड्स आएँगे, जो एक्सेसिव डिफ्लेक्शंस आएँगी, क्रैकिंग्स तो नहीं आएँगी, क्या वो कंडीशन अनसर्विसेबल तो नहीं हो जाएगा। मीन्स जब उसके ऊपर फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक स्लैब है, इसके ऊपर कोई लोडिंग आ रही है, अब इन लोडिंग के चलते इसके अंदर कोई डिफ्लेक्शन तो नहीं आ रहा है, इस डिफ्लेक्शन के चलते इसके अंदर कहीं पे मुझे क्रैक्स तो डेवलप होते हुए नज़र नहीं आ रहे, आइदर हेयर क्रैक्स है और माइनर क्रैक्स हैं, अब वो क्रैक्स तो डेवलप नहीं हो रहे हैं हमारे। तो जो हमारा पूरा एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम डिज़ाइन एस्पेक्ट लेके चलते हैं, उसी के साथ हमारी जो लिमिट स्टेट है उसमें सर्विसेबिलिटी को हम लेकर चलेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या है लिमिट स्टेट की सर्विसेबिलिटी। ये एक हमारा इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है डिज़ाइन का, जिसका किसी भी टाइप के स्ट्रक्चर को बनाने के लिए हम उसका यूज़ करते हैं, और ये हमें बताता है कि हमारा स्ट्रक्चर कितना स्ट्रोंग है और वो कितने लोड को सपोर्ट कर सकता है, but shows excessive deflection and cracking. उसके अंदर कोई भी एक्सेसिव डिफ्लेक्शन या क्रैकिंग नहीं आनी चाहिए ताकि उसकी कंडीशन अनसर्विसेबल नहीं हो। फॉर एग्जांपल हमने कोई कंस्ट्रक्शन की, उसके अंदर मुझे क्रैक्स दिख रहे हैं, तो वो हमारा यूजलेस है, फंक्शनलेस है, अब उसका हम कोई यूज़ नहीं कर सकते हैं। सो, जो ये हमारी लिमिट स्टेट की सर्विसेबिलिटी है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर है, और ये जब तक सेटिस्फाई नहीं करेगा हमारा स्ट्रक्चर नेक्स्ट स्टेप पे नहीं जाएगा, हम तब तक उसके अंदर कोई भी वर्किंग नहीं कर सकते। इसलिए जब भी हम कोई भी स्ट्रक्चर बनाएंगे तो हम इंश्योर करेंगे कि there should be not any excessive deflection और क्रैकिंग एट सर्विस लोड। जो उसका सर्विस लोड है, जो उसका लाइफ टाइम है स्ट्रक्चर का, उसके अंदर जो सर्विस लोड उस पर आएगा उसके चलते कोई भी डिफ्लेक्शन या क्रैक्स उसके ऊपर नहीं आएंगे। अब बात आती है कि फिर जो हमारी सर्विसेबिलिटी की बात करें तो कहाँ कहाँ से डिफ्लेक्शन आता है। तो जो हमारा लिमिट स्टेट है उसके अंदर जो डिफ्लेक्शन आता है वो मेनली अलग-अलग कंडीशंस में आता है। सबसे पहले आता है limit state of deflection, second आता है limit state of cracking and third limit state of vibration. अब बात करेंगे लिमिट स्टेट ऑफ डिफ्लेक्शन की। मीन्स अब डिफ्लेक्शन होगा, हम अभी तक structure analysis strength of material पढ़ रहे हैं, उसमें हमने बार-बार पढ़ा होगा Bending moment, deflection, shear force. अब वही चीज़ें कुछ यहाँ पर भी आएंगी कि जो लिमिट स्टेट है हमारी उसके अंदर डिफ्लेक्शन में, क्रैकिंग और वाइब्रेशन, तीन ही कंडीशंस में हम लिमिट स्टेट की सर्विसेबिलिटी को चेक करते हैं। ये तीनों हमारी सर्विसेबिलिटी की कंडीशंस है जो लिमिट स्टेट के लिए हमें टेस्ट करनी होती है। और उसके अंदर सबसे पहले हम पढ़ेंगे लिमिट स्टेट ऑफ डिफ्लेक्शन। तो जो लिमिट स्टेट ऑफ डिफ्लेक्शन है ये इंश्योर करता है कि जो हमने कोई स्ट्रक्चर बनाया है, कोई भी स्ट्रक्चर बनाया है, वो इंश्योर करता है कि उसके अंदर जो डिफ्लेक्शन है उसके किसी भी पर्टिकुलर पार्ट की उसका कोई भी एडवर्स इफेक्ट नहीं है हमारी अपीयरेंस पे, उसकी एफिशिएंसी पे, उसकी फिनिशिंग पे, उसकी पार्टीशन पे। मीन्स आपने ये कोई एक स्ट्रक्चर बनाया, इसके अंदर कुछ स्लाइड से डिफ्लेक्शन दिखा मुझे। अब फॉर एग्जांपल ये मैंने एक स्ट्रक्चर बनाया, इसमें मुझे यहाँ पे डिफ्लेक्शन दिखा, इस डिफ्लेक्शन के चलते इसके ऊपर कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं आ रहा है, इसकी अपीयरेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है मुझे, इसकी पार्टीशन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो ये सब चीज़ें इंश्योर करते हैं हम लिमिट स्टेट ऑफ डिफ्लेक्शन में। तो जो लिमिट स्टेट है डिफ्लेक्शन में वो इंश्योर करता है हमारे स्ट्रक्चर के पार्ट को कि वो कहीं भी एडवर्स इफेक्ट नहीं डाल रहा है उसकी अपीयरेंस में, उसकी एफिशिएंसी में, उसकी फिनिशिंग में, उसकी पार्टीशन में। अब जब डिफ्लेक्शन है ये हमारे दो टाइप के होते हैं, एक होता है शॉर्ट टर्म डिफ्लेक्शन, एक होता है लॉन्ग टर्म डिफ्लेक्शन। यदि मैं अपनी लाइफ की बात करें, हम जनरल लाइफ की बात करें, स्टूडेंट्स की बात करें, तो उनमें भी दो टाइप के डिफ्लेक्शन होते हैं, एक शॉर्ट टर्म एक लॉन्ग टर्म। जो बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि उनको पूरे सेमेस्टर चिंता रहती है कि एग्जाम्स एग्जाम एग्जाम कैसे होंगे, क्या करेंगे, सिलेबस कैसे करेंगे, नोट्स कब प्रिपेयर करेंगे। That is long term deflection और short term, that is short term. और कुछ बच्चे होते हैं जो कि पूरे करियर की बात सोच के चलते हैं, that is long term, जो पूरा फ्यूचर प्लान करके चलते हैं, that is long term deflection. और जो शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए करते हैं, जो ओनली एग्जाम्स, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स तक लिमिट रह जाते हैं, क्लास एग्जाम्स तक रह जाते हैं, उनको बोलते हैं हम शॉर्ट टर्म डिफ्लेक्शंस। तो अब ये हमारे लिए बहुत ही एसेंशियल हो गया है और हम कंसिडर करते हैं दोनों को, क्योंकि जब बिल्डिंग की बात आती है, किसी स्ट्रक्चर की बात आती है, तो यहाँ पे हम लोगों के पास कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है कि हम उसके ऊपर hit and trial method apply करें। तो उस कंडीशन में ये बहुत ज़्यादा एसेंशियल हो जाता है कि हम दोनों short term as well as long term दोनों डिफ्लेक्शंस को कैलकुलेट करें। और टोटल डिफ्लेक्शन कैसे आएगा? टोटल डिफ्लेक्शन आएगा मेरे पास शॉर्ट टर्म का deflection plus long term deflection, दोनों को हम ऐड करेंगे और जो हमारे पास वैल्यू आएगी उसी के अकॉर्डिंग हम उसको एक लॉन्ग पीरियड के अकॉर्डिंग उसको श्रिंकेज या क्रीप के अकॉर्डिंग उसको देखेंगे। यदि जो हमारा लॉन्ग टर्म का डिफ्लेक्शन है वो होता है two to three times of short term, short term से दो से तीन गुना जो हमारा शॉर्ट टर्म है उससे दो से तीन गुना ज़्यादा होता है लॉन्ग टर्म का डिफ्लेक्शन। अब इन डिफ्लेक्शंस के रिगार्डिंग ही जो हमारी कोड ऑफ प्रैक्टिस है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने जो हमारे कोड ऑफ प्रैक्टिस गिवन है, I S codes जो हमारी रिकमेंडेशन है I S four fifty six, उसकी कुछ गाइडलाइंस दी हैं। तो इसमें साफ लिखा हुआ है कि I S codes four fifty six two thousand ने हमें रिकमेंडेशन दी है regarding deflection. First, the total deflection due to load including effect of temperature, shrinkage, creep should not exceed span by 250। Means जो आपके पास एल लेंथ है डिवाइडेड बाई 250, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। जो टोटल डिफ्लेक्शन है हमारा उसके ऊपर सारे फैक्टर्स इंक्लूड कर दिए मैंने, टेम्परेचर का, श्रिंकेज का, क्रीप का, सभी कर दिए, लेकिन deflection should not be exceed span by 250। मैं स्पैन लेंथ एल मान रहा हूँ, एल बाई 250। अब जब हमारी डिफ्लेक्शन मेजर की जाएगी वो की जाती है कास्ट लेवल से, जहाँ से आपने उसकी कास्टिंग की है, चाहे वो फ्लोर है, रूफ है या कोई भी हॉरिजॉन्टल एलिमेंट जिसकी रेफरेंस से हमने उसकी कास्टिंग की है। Second point, the total deflection including the effect of temperature, creep, shrinkage after construction of partition should not exceed L by 350। Change हो जाता है यहाँ पे एल बाई 350 ओनली, यही एक चेंज होगा इसमें कि जब भी हमारा टोटल डिफ्लेक्शन है जो इंक्लूड करता है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर को, श्रिंकेज को, क्रीप को, और पार्टीशन और फिनिशिंग के बाद एल बाई थ्री फिफ्टी और twenty M M whichever is less उसका हम यूज़ करेंगे। उसके बाद इसने कहा कि जो हमारी I S codes हैं इसने दो मेथड बताए हैं जिनके थ्रू हम चेक करते हैं डिफ्लेक्शन को। कौन-कौन से मेथड है? फर्स्ट है limiting the span of effective depth, second by calculating actual deflection. एक तो हम कंट्रोल की बात करेंगे और दूसरी कैलकुलेटिंग की करेंगे एक्चुअल डिफ्लेक्शन की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं control of deflection by limit span by effective depth के रेशियो से। तो जो हमारा I S four fifty six है उसमें 23.2 टॉपिक पे गाइडलाइंस गिवन है कि, और गाइडलाइंस में साफ गिवन है कि जब भी हम किसी बीम या स्लैब की बात करेंगे तो जो डिफ्लेक्शन होगा वो सेफ लिमिट में हो, उसकी एफिशिएंसी पे, उसकी फिनिशिंग में, उसकी पार्टीशंस में कोई भी एडवर्स इफेक्ट नहीं आना चाहिए। इसी के चलते उन्होंने हमें कुछ गाइडलाइंस दी है जो नीचे दी गई है। टेन एम, टेन मीटर का एक बीम है स्लैब का, बीम और स्लैब के लिए कि यदि कैंटिलीवर पोर्शन है तो जो रेशियो है वो सेवन तक लिमिट किया गया है, सिंपली सपोर्टेड है तो ट्वेंटी और कॉन्टिन्यूस है तो ट्वेंटी सिक्स।
बट ये तो बात है जब हमारा जो स्लैब है वो टेन मीटर का है। यदि टेन मीटर से ज़्यादा हो गया, ग्रेटर देन टेन मीटर, तो इसकी वैल्यू को क्या करेंगे हम, इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, टेन बाई स्पेन से। जो हमारे पास ये रेशियो है, इस रेशियो को फॉर एग्जांपल यदि सेवन मेरे पास रेशियो है, अब उसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे किससे, टेन बाई स्पेन से, ten by two, two metre का स्पेन है टेन बाई टू, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी थर्टी फाइव, इस तरीके से। और जब भी ये डिपेंडिंग होगी जो कंडीशंस होंगी, इसमें स्टील रेनफोर्समेंट की टेंशन, उसकी कंप्रेशन, उसके टेंसाइल फोर्सेज और उनके मॉडिफाइड मल्टीप्लाई जो करेंगे फैक्टर्स, उन सभी का भी हम कैलकुलेशंस इसमें करेंगे। तो ये तो थी हमारी first condition, control of deflection. Second आती है कैलकुलेशन ऑफ एक्चुअल डिफ्लेक्शन, कि एक्चुअल डिफ्लेक्शन जो हमारा है उसका कैसे कैलकुलेशन करें। तो जो हमारे I S codes हैं, हम सोचते हैं कि एनेक्सर्स कुछ काम के नहीं हैं, इसके अंदर हमारे एच तक एनेक्सर्स गिवन है, जो अब अभी हमारा रिवाइज्ड एडिशन आया है उसमें, तो एनेक्सर सी जो है हमारा उस उसका हम यूज़ करते हैं स्पेशल केसेस में। स्पेशल केसेस में हम एनेक्सर सी का यूज़ करते हैं, जहाँ पे जो इसकी कैलकुलेशन है वो एग्जैक्ट डिफ्लेक्शन वैल्यू को रिक्वायर करती है। और जब इसके निकालते हैं तो वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो एग्जैक्ट वैल्यू के लिए हम रखते हैं डेल्टा डिफ्लेक्शन को, delta is equal to delta E plus delta S plus delta C, हम तीनों का एडिशन कर देते हैं। अब वह यहाँ पे है क्या, डेल्टा, डेल्टा हमारा है total deflection, delta E short term, delta S long term and delta C long term deflection due to creep, creep के चलते जो लॉन्ग टर्म हुआ, और डेल्टा एस जो श्रिंकेज के चलते हुआ, और डेल्टा ई जो शॉर्ट टर्म डिफ्लेक्शन है सर्विस या वर्किंग लोडिंग में, और डेल्टा टोटल डिफ्लेक्शन है, तो सभी को हमने ऐड कर लिया। अब ये तो बात थी हमारी अभी तक कैलकुलेशन की डिफ्लेक्शन की। अब बात आती है कि जो हमारे शॉर्ट टर्म का डिफ्लेक्शन है उसके लिए क्या किया जाए। तो जो शॉर्ट टर्म के डिफ्लेक्शन है हमारे, उस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए हमने एक टेबल ली है। ये हमारे I S codes में टेबल 10.1 है, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये टेबल हमारी 10.1 है I S four fifty six में। अब इसमें साफ लिखा हुआ है, केसेस गिवन है, लाइन डायग्राम जो आपने स्ट्रक्चर एनालिसिस में पढ़े हैं, डिफ्लेक्शन और जो मूवमेंट्स हैं उनकी वैल्यूज़ के साथ हमने इसको कंपेयर किया हुआ है।
और ये डायरेक्टली सिलेबस में भी मेंशन है कि हमें इनके स्टैंडर्ड्स केसेस के बारे में पढ़ना है, उनको अज्यूम करना है। जब भी ये वैल्यूज़ हमारी मिसिंग होंगी तो हमें ये वैल्यूज़ अज्यूम कर लेनी है। तो जैसे कि फर्स्ट केस है simply supported beam with a centrally placed concentrated load. ये मेरे पास एक लाइन डायग्राम से एक सिंपली सपोर्टेड बीम दिख रहा है, इसके ऊपर एक डब्लू लोड लगाया गया है जो कि सेंट्रली है, लेंथ दिखाई गई है L by two L by two. इस केस में जो हमारा मैक्सिमम डिफ्लेक्शन होता है वो होता है W L cube by forty eight E I और मैक्सिमम मोमेंट होता है W L by four. Second case है सिंपली सपोर्टेड बीम है, बस चेंज क्या हुआ है, अभी तक कंसंट्रेटेड अब हो गया है U D L uniformly distributed load. Uniformly distributed load के लिए इसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी फाइव डब्ल्यू एल की power four divided by three eighty four E I और हमारा मोमेंट हो जाएगा W L square by eight. Next cantilever beam है, जब कंसंट्रेटेड लोड है, कैंटिलीवर का मतलब एक सिंगल साइड से सपोर्ट है, इसके लिए जो हमारा डिफ्लेक्शन होगा होता है डब्ल्यू एल की power three divided by three E I और जब यदि हम इसके मोमेंट की बात करें तो होता है डब्ल्यू एल। अब नेक्स्ट की बात करें cantilever beam with uniformly distributed load. अब कैंटिलीवर बीम जिस पे अभी पॉइंट लोड था, कंसंट्रेटेड लोड था, अब उसके ऊपर यू डी एल आ गया है, तो इसके लिए वैल्यू चेंज होकर आ जाएगी डब्ल्यू एल की power four divided by eight E I और मोमेंट हो जाएगा W L square by two. Fixed beam with central concentrated load. अब फिक्स बीम है, दोनों तरफ से बिल्कुल फिक्स है, इसके ऊपर एक सेंट्रली लोड लग रहा है जो कंसंट्रेटेड है, इसके लिए इसकी वैल्यू होती है W L cube one ninety two E I and moment W L by eight. Next fixed beam with uniform distributed load. एक फिक्स बीम है उस पर यू डी एल लगा हुआ है, जो ये यू डी एल लगा हुआ है तो उस केस में होता है डब्ल्यू एल की power four three eighty four by E I. जब भी आपका यू डी एल का केस आए, जब भी आपका यू डी एल का केस आए तो मैक्सिमम कंडीशंस में हमारी वैल्यू आती है five by three eighty four, except जब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन होती है प्रोप्ड कैंटिलीवर में। प्रोप्ड कैंटिलीवर में वैल्यू होती है one by one eighty five, जैसा कि आप नेक्स्ट में देख रहे हैं, propped cantilever with uniform distributed load. W L की power four one eighty five by E I is equal to सोलह W L square by one twenty eight.
अब इसके बाद यदि हम बात करें, ये तो थी शॉर्ट टर्म की। इन शॉर्ट टर्म के साथ साथ I S codes ने हमें बहुत सी और भी गाइडलाइंस दी है, जैसे कि हम निकालते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ई। यदि कंक्रीट के केस में निकालते हैं तो हम उसको डिनोट कर लेते हैं ई सी से, स्टील के केस में निकालते हैं तो ई एस से। तो यहाँ पे साफ दिखा रखा है मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, पहले भी पढ़े थे, ई इसकी वैल्यू होती है five thousand under root of F C K, characteristic strength जो हमारी होती है कंक्रीट की। Second moment of inertia I effective, last में बताया था आई इफेक्टिव क्या होता है। आई इफेक्टिव हमारा होता है I C R, moment of inertia of cracked section, cracked section की moment of inertia divided by one point two minus cracking moment M C R divided by moment M multiply by A D. ये हमारी डायमेंशंस हैं ए और डी, लीवर आर्म और ब्रेड्थ, इनटू में one minus N by D. N क्या हो गया, न्यूट्रल एक्सिस, डी हो गई depth, into B by B X. B breadth है कंप्रेशन फेस की और दूसरी है बीम की वेब के केस में। ये आपके पास एक बीम है, कुछ इस फॉर्म में बना होता है, ये ये बीच का वेब का पोर्शन होता है। इस पर्टिकुलर की थिकनेस गिवन है बी एक्स वेब की केस की। ये हमारे पास इसकी वैल्यू होती है। I S code recommend करता है कि जो हमारी ए और एन है, जो सिंपल जो हम इलास्टिक थ्योरी पढ़ते हैं उसके लिए वैल्यू होती है इनकी A is equal to D minus N by three, जो हमारी लीवर आर्म होती है। अब इसी वैल्यू को हम यूज़ करके इसका इफेक्टिव मोमेंट निकाल लेते हैं। इफेक्टिव मोमेंट क्या हो जाएगा, I effective is equal to I C R divided by one point two M C R divided by M into one minus N divided by three D into one minus N by D B W by B. जब हम ये वैल्यू पुट कर लेते हैं और ये मेरे पास इफेक्टिव मोमेंट आ जाता है। ये इफेक्टिव मोमेंट हम एक्सपेंशन जो चार्ट होता है, हमारा एक्सप्रेशन चार्ट होता है, जो डिज़ाइन हैंडबुक्स हैं, जैसे कि हमारी एस पी सिक्सटीन आती है, उसमें चार्ट गिवन है एटी नाइन। अब उस पर्टिकुलर में in effective I effective divided by I C R करके भी हम इसकी वैल्यू को कंपेयर कर सकते हैं। जब हम इनकी कंटिन्यूअस बीम के बारे में बात करेंगे, जब मैं इनकी कंटिन्यूअस बीम के बारे में बात करता हूँ तो उस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर भी मुझे कुछ चीज़ें नोटिस करनी होती हैं। अब उस पर्टिकुलर कंडीशन में क्या होगा कि जो हमारा कंटिन्यूअस बीम है उसका वेट करेंगे और उसके लिए भी हम वैल्यूज़ निकालेंगे। एक्स एम जो हमारा ये फॉर्मूला है, X M is equal to K one into X one plus X two by two plus one minus K one into X C. X M हमारा मॉडिफाइड वैल्यू है एक्स की, X one X two value है सपोर्ट्स पे, एक्स सी मिड स्पैन पे है और के कोफिशिएंट्स है। इनके वैल्यूज हमें टेबल में भी मिलेंगी जो हमारे I S codes I S four fifty six में गिवन है। नेक्स्ट क्लास में हम लॉन्ग टर्म डिफ्लेक्शन करेंगे। यदि किसी को कोई डाउट है तो आप मेरे से अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। Thank you.